लाल सागर में यमन के houthi के हमलों की वजह से अमेरिका की अगुवाई में पश्चिमी देशों को झटके पे झटके लग रहे हैं। हाल ही में जर्मनी का युद्धपोत हेसेन लाल सागर छोड़कर वापस जर्मनी चला गया था, जिसे यूरोपियन यूनियन के सैन्य अभियान के तहत फरवरी दो हज़ार चौबीस में लाल सागर में भेजा गया था। इसके बाद अमेरिका का U S S Dwight D Eisenhower भी लाल सागर छोड़कर पूर्वी भूमध्य सागर की तरफ रवाना हो चुका है। जानकारों का मानना है कि houthi ने लाल सागर में अमेरिका और पश्चिमी देशों की जोर आजमाइश को धूल चटा दी है, जिसकी वजह से अब एक एक करके पश्चिम के युद्धपोत लाल सागर से मैदान छोड़कर जा रहे हैं। और मार्च के महीने में ही houthi के नेता अब्दुल मलिक अल houthi ने कहा था कि israel से जुड़े जहाजों को केप ऑफ गुड होप की ओर हिंद महासागर से गुजरने से रोकने के लिए वो अपने हमलों को और ज्यादा दूरी तक बढ़ाएंगे। और अब इस सब के बीच लाल सागर में houthi के हमलों में एक बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। अमेरिकी एम क्यू नाइन ड्रोन को मार गिराने के बाद houthi के हौसले और बुलंद हो गए हैं और अब houthi ने एक बार फिर से लाल सागर में एक नहीं बल्कि चार हमले करके भूचाल ला दिया है। सबसे पहले उसने कमर्शियल जहाज बुलकार साइक्लेड्स पर एक मिसाइल से हमला किया है। houthi का कहना है कि उसका यह हमला एकदम सटीक रहा है। इसको लेकर U K maritime and trade operations ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि इस हमले में जहाज को नुकसान पहुंचा है, लेकिन उसका चालक दल सुरक्षित है। जहाज फिलहाल अगले बंदरगाह के लिए आगे बढ़ रहा है। मैरीटाइम ट्रैफिक डेटा के मुताबिक इस जहाज पर माल्टा का झंडा लगा हुआ था, जो उत्तर की तरफ लाल सागर से होते हुए स्वेज नहर की तरफ जा रहा था। इक्वेसिस के मुताबिक यह जहाज पूर्वी भूमध्य सागर में जहाजों के बेड़े का हिस्सा था। वहीं इस हमले को लेकर houthi के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया साहरी ने कहा कि इस जहाज पर हमला इसलिए किया गया क्योंकि वो इस महीने इक्कीस अप्रैल को उम अल रशरश ईलत बंदरगाह की तरफ जा रहा था।
نفذت القوات المسلحة اليمنية عمليات عسكرية ضد السفن الحربية المعادية في البحر الأحمر، منها استهداف مدمرتين حربيتين أمريكيتين، وذلك بعدد من الطائرات المسيرة. وقد حققت العمليات العسكرية أهدافها بنجاح بفضل الله، فيما نفذت القوات البحرية والقوات الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة عملية مشتركة استهدفت سفينة سيكلايديز في البحر الأحمر، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. استهداف السفينة جاء بعد انتهاكها قرار حظر مرور السفن المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة، وذلك بتوجهها إلى ميناء أم الرشراش في الواحد والعشرين من أبريل الجاري بأسلوب الخداع والتمويه بادعاء توجهها إلى ميناء آخر.
आपको बता दें कि हालिया दिनों में कमर्शियल जहाजों पर houthi का ये सीधा हमला है जिसमें किसी जहाज को नुकसान पहुंचा हो। इससे पहले छब्बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को houthi ने पनामा के झंडे वाले एंड्रोमेडा स्टार जहाज पर एक मिसाइल हमला किया था। इसके अलावा दूसरा हमला houthi ने एम एस सी कंपनी के एम एस सी ओरियन कंटेनर जहाज पर किया है। आपको बता दें कि इस जहाज पर पुर्तगाल का झंडा लगा हुआ था, लेकिन इसके मालिक Israel अरबपति ओयल याल ओफेर हैं। बड़ी बात यह है कि एम एस सी ओरियन कंपनी इजरायली अरबपति याल ओफेर की है और इस कंपनी के कई जहाजों पर houthi ने मिसाइल हमले किए हैं। मार्च दो हज़ार चौबीस में houthi ने एम एस सी स्काई टू पर भी एक हवाई हमला किया था और अब उनतीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को houthi ने बुलकर साइक्लेड और एम एस सी ओरियन पर हमला किया है। इसके बाद houthi ने अमेरिका के दो युद्धपोतों पर ड्रोन अटैक किया, जिसे अमेरिकी युद्धपोतों ने इंटरसेप्ट करके मार गिराया। अमेरिकी समुद्री प्रशासन के अनुसार houthi ने नवंबर से अब तक इस क्षेत्र से गुजरने वाले जहाजों पर पचास से ज्यादा हमले किए हैं। एक जहाज को जब्त कर लिया है और दूसरों को डुबो दिया है। houthi का कहना है कि जब तक Israel Gaza में अपने हमले बंद नहीं करता, तब तक ये हमले जारी रहेंगे।